कृपया ध्यान रखें कि इस चैनल में सभी की सभी जो जानकारी है वो शैक्षिक और सूचनात्मक उद्देश्यों के लिए है। इस YouTube Channel में प्राप्त किसी भी जानकारी को वित्तीय सलाह, कानूनी सलाह या तो व्यक्तिगत सलाह के रूप में नहीं लिया जाना चाहिए। जय हिंद दोस्तों, बिटकॉइन का प्राइस अगेन 65,000 डॉलर के आसपास ट्रेड करना स्टार्ट हो चुका है। आज की इस वीडियो के अंदर बिटकॉइन का अगला क्या मूवमेंट हो सकता है शॉर्ट टर्म के अंदर, प्लस हम बात करेंगे अल्ट्स कॉइन के बारे में कि अल्ट्स कॉइन के अंदर क्या हम आने वाले दिनों के अंदर देखने वाले हैं। तो पहले हम बिटकॉइन की बात करेंगे। डेली टाइम फ्रेम के अंदर हम लोगों ने चार्ट को ओपन किया हुआ है और यहाँ पर अभी हम दो ही इंडिकेटर के ऊपर एनालिसिस कर रहे हैं। एक तो सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस के ऊपर प्लस एम ए के ऊपर, 100 M A and 200 M A daily time frame के अंदर हम चेक कर रहे हैं। अब यहाँ पर हम दोस्तों देखेंगे तो जो बिटकॉइन के प्राइस ने है 100 एम ए के तो ऊपर ही थे। यहाँ पर देखें सपोर्ट लिया है इसी के ऊपर, थोड़ा बहुत नीचे वीक लगे वो गिनती में नहीं आते हैं। इसका ब्रेकआउट काफ़ी टाइम पहले हो चुका था, यहाँ पे हुआ है। तकरीबन तकरीबन देखेंगे डेली टाइम फ्रेम के अंदर 16 तारीख के आसपास, प्रीवियस महीने की बात कर रहा हूँ, तो 16 तारीख के आसपास से यहाँ पे ब्रेकआउट हुआ था 100 एम ए का, वो आप लोग यहाँ पे देख पा रहे होंगे। और जिस टाइम पे ब्रेकआउट हुआ अच्छे खासे नीचे वॉल्यूम वाइज कैंडल भी लगे थे। 100 एम ए की मैं बात कर रहा हूँ, जब 100 एम ए टूटा था यहाँ पर वॉल्यूम वाइज तीन कैंडल अच्छे खासे ग्रीन हमें देखने को मिले हैं। तो यहाँ पर प्राइस ने सस्टेन भी किया। फिर अगेन यहाँ पर देखिए 200 एम ए को जब ब्रेक किया, जो कि ब्रेक तो कर लिया था बट नीचे वॉल्यूम की कमी थी, जो कि मैं पहले भी एनालिसिस कर चुका हूँ। तो चांसेस बन जाते हैं कि अगर वॉल्यूम की कमी रहती है तो मार्केट सस्टेन नहीं कर पाता है। एट्टी नाइन्टी परसेंट तक चांस बन जाते हैं कि भाई मार्केट सस्टेन नहीं करता है, ट्वेंटी परसेंट ही कभी मार्केट धोखा दे देता है। तो एट्टी परसेंट वाला सही रहा, मार्केट डाउन आया, अगेन वन हंड्रेड एम ए के ऊपर सपोर्ट बनाने की यहाँ पे कोशिश की, अगेन मार्केट ऊपर गया। अगेन यहाँ पर देखेंगे तो 200 एम ए को यहाँ पर ब्रेकआउट करने की कोशिश हुई है, जो कि एक ही कैंडल अभी लगा हुआ है, बट नीचे अभी भी हम देखेंगे तो वॉल्यूम वाइज उतने अच्छे कैंडल नहीं लग रहे हैं, उतने अच्छे जितने हमें चाहिए। देखिए छोटे छोटे और चार्ट ऊपर जा रहे हैं और वॉल्यूम वाइज डिक्रीज यहाँ पे हो रहा है। मतलब ये ग्रीन ग्रीन वाले आप कैंडल्स देखिएगा, जब 100 एम ए को तोड़ा था कितने बड़े बड़े टावर लगे थे। कंपेयर टू प्रीवियस कुछ टावर के कंपैरिजन में जब रेजिस्टेंस ब्रेक होता है तो बड़े टावर लगने चाहिए। मतलब प्रीवियस देखे गए तो ये टावर छोटे छोटे हैं, जब रेजिस्टेंस टूटता है ना तो बड़े कुछ टावर्स लगने चाहिए वॉल्यूम वाइज अच्छे खासे। तो एटलीस्ट यहाँ तक के टावर होने चाहिए, यहाँ तक देखिएगा मैं रफली दिखा रहा हूँ, इतने बड़े बड़े टावर्स होने चाहिए। तो चार्ट देखेंगे आने वाले एक से दो दिन में यहाँ पर वॉल्यूम आना चाहिए, वरना अगेन एंड अगेन वही बात बनेगी कि चार्ट सस्टेन नहीं करवाएगा। शॉर्ट टर्म के लिए है, जो कि लॉन्ग टर्म में कुछ चीज़ें सही हो सकती हैं, ठीक है।
बट शॉर्ट टर्म के लिए यहाँ पर आप नज़र रखिएगा, अभी तो एक कैंडल लगा है, अमेरिकन मार्केट ओपन होगा, फिर कुछ वॉल्यूम की चांसेस बनते हैं, ठीक है। अगर वॉल्यूम आता है तो ठीक है, वरना ऐसे एक बड़ा कैंडल लगा, छोटे छोटे दो तीन कैंडल लगे इधर से और फिर अगेन घूम गए और अगेन फंस गए, ठीक है। तो ऐसे हो सकता है, तो यहाँ पर नज़र रखिएगा, अभी तो एक कैंडल लगा, इससे मैं भी कुछ नहीं बता सकता हूँ, वेट करना पड़ेगा। ये हमारा एनालिसिस है और अभी मैं कोई ट्रेड नहीं ले रहा हूँ, ना लॉन्ग साइड ना शॉर्ट साइड। लॉन्ग साइड के हमने ऑलरेडी लिए हुए थे, तो हम धीरे धीरे प्रॉफिट बुक कर लेंगे। कहाँ तक? 65, 66, 65 के ऊपर तो है और 66 तक हम क्लोज करेंगे और फिर देखेंगे वॉल्यूम इन अगेन बड़ा ब्रेकआउट, वॉल्यूम इन बड़ा ब्रेकआउट जो कि ऊपर का ग्रीन लाइन दिख रहा है वो ब्रेक करेगा और वॉल्यूम सपोर्ट करेगा, फिर हम ट्रेड करेंगे। अब हम अल्ट्स की बात करेंगे तो अल्ट्स कॉइन के लिए दोस्तों प्रीवियस जो एनालिसिस रहा है, जो कि रेगुलर व्यूवर्स हैं हमारे, उसे मालूम होगा। प्रीवियस जैसे कहा गया था सेम टू सेम एनालिसिस रहेगा। टोटल थ्री का चार्ट यहाँ पे ओपन किया है। टोटल थ्री का चार्ट मतलब बिटकॉइन या इथेरियम का मार्केट के बाद होने के बाद जो मार्केट कैप बनता है वो टोटल थ्री का होता है और वो अल्ट्स कॉइन का मार्केट कैप दिखाता है। फिलहाल 615 बिलियन डॉलर का मार्केट कैप चल रहा है। ये भी सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस के ऊपर काम करता है। ऊपर आप देखिएगा ग्रीन लाइन देख रहे देखने को मिला होगा, एक लाइन हमने प्लॉट किया है। बार बार एक आध साल से देखेंगे आठ सौ बिलियन डॉलर के आसपास हिट किया था तकरीबन 2023 के अंदर, ठीक है, 800 बिलियन डॉलर। और फिर वहाँ से नीचे आए, अगेन ऊपर गए, फिर इस तरीके का कुछ ट्रेंड बना तो हम समझ गए कि ये रेजिस्टेंस है, रफली बता दिया, और फिर ब्रेक होगा तो कुछ अच्छा होगा। तो फिर देखिएगा अभी कुछ टाइम पहले वीडियो भी हमने बनाया था, ब्रेकआउट किया, रिट्रेसमेंट किया, अगेन ऊपर घूमने की कोशिश हो रही है। अब जैसे ही हाईएस्ट पॉइंट, जहाँ ब्रेकआउट के हाईएस्ट पॉइंट लगे हुए हैं, देखिए ये हाईएस्ट पॉइंट है, 650 बिलियन डॉलर को ये क्रॉस करना शुरू हो जाता है तो अल्ट्स में काफ़ी पैसा आएगा, ठीक है। 650 को पार करना है आपको उसी टाइम के अंदर। 650 को पार किया तो कंफर्मेशन मिल गया कि ब्रेकआउट किया, रिट्रेसमेंट किया और अगेन मार्केट घूम के प्रीवियस हाई को एक नया हाई बना दिया, ठीक है। आप समझ रहे होंगे कि इस हाई को भी तोड़ के यहाँ से ऊपर निकलना है और बिटकॉइन का प्राइस एटलीस्ट 65,000 डॉलर के आसपास ट्रेड करना चाहिए, तो एक स्मॉल रैली बनेगा अल्ट्स मार्केट के अंदर। और अल्ट्स के अंदर आप देख ही रहे होंगे लेयर वन के प्रोजेक्ट चलना शुरू हुए, लाइक सुई की बात करेंगे, एपीटी की बात करेंगे, कुछ सोलाना के अंदर भी पंपिंग देखने को मिल रहा है। वैसे फिर धीरे धीरे लेयर टू के अंदर भी वॉल्यूम आ सकता है। मीम कॉइन कुछ है जो कि हमारे लिस्ट के वाले, हमारे लिस्ट वाले मीम कॉइन भी पंप हो रहे हैं, ठीक है। लाइक स्लफ है, लाइक वेन है, मदर है, डैडी है, वो सभी मीम कॉइन भी पंप कर रहे हैं। मार्केट अब कितना बनेगा, ये टूटेगा तो देखो सभी कंडीशन यहाँ पे रहेगी। बिटकॉइन 63, 64 एंड 65 के आसपास ट्रेड करना चाहिए। दूसरा कंडीशन की इस हाई को तोड़ना चाहिए, 650 बिलियन डॉलर है टोटल थ्री का चार्ट, तो फिर चार्ट 800 बिलियन डॉलर अगेन चले जाएंगे और ऑलमोस्ट अल्ट्स कॉइन जो अच्छे हैं two X and three X तक आपको प्रॉफिट देखने को मिल सकते हैं। तो ये था आज का अपडेट। बाकी नज़र रखें बिटकॉइन के डेली टाइम फ्रेम के अंदर चार्ट को देखें कि वॉल्यूम वाइज कुछ कैंडल्स लगने चाहिए। वॉल्यूम नहीं आता ना तो वो कुछ टाइम इधर एक हज़ार पंद्रह सौ डॉलर ऊपर नीचे जाके गुमराह करके फिर प्राइस है ना अगेन दो तीन हज़ार डॉलर डंप खा जाता है, वो आप समझ रहे होंगे।